नमस्कार आप देख रहे हैं टाइम्स नियूज और मैं हूँ आपके साथ छवी इंदौर शहर में लगातार धोका धड़ी के मामले रुखने का नाम ही नहीं ले रहे हैं ऐसा ही एक मामला इंदौर के भवरकुआ थाना छेत्र का सामने आया है जहां जादा मुनाफ़े के चकर में यूफ्टी भी ठगी का शिकार हो गई वहीं पुलिस ने मामला दर्च कर जाँच शुरू की है दरसल पूरा मामला इन दौर के भवरकुआ थाना चेत्र का है जहां पीडिता मेनाक्षी ने थाने पहुँच कर शिकायद दर्ज कराई है कि पैसे डबल करने का लालच देकर मैंने अग्यात यूवक को 92,000 रुपए दिये थे जिसके बाद यूवक द्वारा ना ही मेरे पैसे डबल किये गए ना ही मेरे रुपए लोट आए गए जिसके बाद पीडिता ने जब अग्यात यूवक को फून लगाया तो यूवक का मोबाइल भी बंद निकला जिसके बाद पीडिता ने थाने पहुंच कर अग्यात यूवक के खिलाफ धोका धड़ी और विभिन पैसे लेने के बाद में जब क्रिप्टो करने की बात हुई या इन्वेस्टमेंट्स के जो एसेट्स हैं वो लेने की बात करी तो वो उनकी दोरा नहीं बजान किये गया नंबर बंद हो गया उनको पाया इस कारण से उनकी उपर मामला अग्यात ना पंजीवत किया गया है इसमें आरुपियों के तराज जारी है जल से और इसमें गरबतारी की बानने वे हजार 92,000 रुपीज के इंवेस्टमेंट उसने करी थी जिसके बाद उसको पैसे वापस नहीं मिले है नहीं उसके एसेट्स उसको मिले है अब आपके मोबाई और स्वाथ टीवी पर लाइव प्लेस तोसे दाउन नोट करें ताइम स्माण पेई करें आपके मोबाई